दोस्तों नमस्कार, मैं राजकुमार मौर्य। 2024 का लोकसभा चुनाव चरम सीमा पर पहुँच चुका है, यानी कि पहले चरण की वोटिंग समाप्त हो गई, जहाँ पर वोटिंग परसेंटेज कम हुआ, बीजेपी को परेशानी दिख रही है। दूसरे चरण की वोटिंग में भी बीजेपी को परेशानी दिख रही है। अब जब तीसरा चरण 7 मई को है तो समाजवादी पार्टी ने बहुत बड़ा दांव खेल दिया है। समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव खुद तो स्टार प्रचारक हैं ही, वहीं पर ऐसे ऐसे नेताओं को इन्होंने स्टार प्रचारक बना दिया है जिसको लेकर के बीजेपी के अंदर खलबली मच चुकी है। और मैं वास्तव में आपको बता रहा हूं, उत्तर प्रदेश की 80 लोकसभा सीटों में 25 से 30 ऐसी सीटें हैं जहाँ पर बीजेपी को भारी नुकसान हो रहा है। यह सीटें 40 तक भी पहुँच सकती हैं, जिसको लेकर के कहीं ना कहीं बीजेपी परेशान है। 400 का नारा लगाना बंद हो चुका है, 80 में 80 का नारा लगना बंद चुका है, बंद हो चुका है। अब तो रही बात 272 के खेल की अटकी हुई है। वहीं पर अखिलेश यादव सबसे बड़े स्टार प्रचारक हैं ही, वहीं पर मौर्य समाज के सबसे बड़े नेता माने जाने वाले स्वामी प्रसाद मौर्य तो चले गए, अपनी पार्टी उन्होंने बना ली। हालाँकि समाजवादी पार्टी के ऊपर हमलावर नहीं है। अखिलेश यादव को समर्थन भी दे दिया है कन्नौज से उन्होंने, स्वामी प्रसाद मौर्य को रिप्लेस करके एक तरह से आप मान लीजिए बाबू सिंह कुशवाहा जो मायावती की सरकार में मंत्री हुआ करते थे, उनको समाजवादी पार्टी ने स्टार प्रचारकों की सूची में डाल दिया है। मैनपुरी में आपने देखा होगा, फर्रुखाबाद एटा, मतलब जौनपुर से तो खुद चुनाव लड़ ही रहे हैं, लेकिन बाबू सिंह कुशवाहा कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी के लिए प्लस साबित हो रहे हैं, माइनस नहीं साबित हो रहे हैं। बराबर पे भी मामला नहीं जा रहा है, प्लस साबित हो रहे हैं। चाहे जौनपुर की सीट हो, मछली शहर की सीट हो, एटा, फर्रुखाबाद, बांदा, यहां तक कि गाजीपुर सीट हो, प्रतापगढ़, जौनपुर, मछली शहर, फूलपुर, इलाहाबाद, अमेठी, बाराबंकी, मतलब जहाँ मौर्य बेल्ट है, क्योंकि इनकी खुद की पार्टी भले कोई विधायक ना बना पाई हो, कोई सांसद ना बना पाई हो, क्योंकि ऑलरेडी उत्तर प्रदेश में सपा, बसपा, भाजपा, कांग्रेस जैसी पार्टियाँ हैं, तो छोटी पार्टियों को घुसना आसान नहीं है। स्वामी प्रसाद मौर्य के स्थान पे अखिलेश यादव ने बाबू सिंह कुशवाहा को जो सम्मान दिया, मौर्य समाज इस बात को लेकर कहीं ना कहीं जागरूक और हो चुका है। अगला नंबर आता है केशव देव मौर्य को भी स्टार प्रचारक की सूची में डाल दिया गया है। केशव देव मौर्य महान दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष, जो विधानसभा में उनके साथ थे, फिर बाद में उनको लगा कि हमको अखिलेश यादव जी उतना भाव नहीं दे रहे हैं, उतना सम्मान नहीं दे, दे रहे हैं जितना स्वामी प्रसाद मौर्य को दे रहे हैं। वो निकल गए, लेकिन बाद में फिर उन्होंने अखिलेश यादव से मुलाकात की और अखिलेश यादव को उन्होंने समर्थन देने का ऐलान किया और इस समय समाजवादी पार्टी के लिए प्रत्येक लोकसभा सीटों पर प्रचार करने में जुट चुके हैं। आपने भी देखा होगा मैनपुरी में, एटा फर्रुखाबाद, पूरे बेल्ट में, पूरे पूर्वांचल में प्रचार करने आने वाले हैं। वहीं पर अगला नाम आता है शिवपाल यादव, तो स्टार प्रचारक है ही, पूरे प्रदेश में घूम घूम करके प्रचार कर रहे हैं। उनके बेटे आदित्य यादव बदायूं से चुनाव लड़ रहे हैं और जैसा रिपोर्ट रिपोर्ट आ रही है, आदित्य यादव भारी मतों से चुनाव जीत भी रहे हैं। वहीं पर अफजाल अंसारी को भी स्टार प्रचारकों की सूची में आप मान लीजिएगा। क्यों मान लीजिएगा? बलिया की सीट हो, घोसी की सीट हो, गाजीपुर की सीट हो, पूरे पूर्वांचल में अफजाल अंसारी का जलवा है इस समय। बलिया की सीट, घोसी की सीट, मऊ की सीट, मऊ मतलब घोसी की सीट, गाजीपुर की सीट, चंदौली की सीट, बनारस की सीट, इन सीटों पर प्रभाव है। मुस्लिम वोटरों में भी प्रभाव है और वैसे भी प्रभाव है। इकरा हसन, आपने देखा पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इन्होंने अपनी कैराना की सीट लड़ी और चुनाव जीतने की कंडीशन में है और इस समय पूर्वांचल में भी प्रचार करते हुए आपको दिख सकती हैं। अगला नंबर आता है रामअचल राजभर का। रामअचल राजभर वर्तमान में विधायक हैं अंबेडकर नगर से, अंबेडकर नगर की विधानसभाओं से विधायक हैं और अंबेडकर नगर से चुनाव लड़ रहे हैं लालजी वर्मा। अपना जो चुनाव लड़ ही रहे हैं, कहीं ना कहीं अन्य सीटों पर भी लोगों की मदद कर रहे हैं, अन्य सीटों पर भी लोगों का कहीं ना कहीं हेल्प कर रहे हैं। अगला नाम आता है रामजी लाल सुमन, दलित चेहरा है, फिरोजाबाद की लोकसभा सीट पर पूरा प्रभाव है इनका, संभल की सीट पर प्रभाव है, मतलब कि उधर उधर साइड में पूरा प्रभाव है यादव बेल्ट में, तो इनको राज्यसभा का सांसद भी बना दिया गया है। वहीं पर जया बच्चन का नाम आ चुका है, पहले से भी आया था स्टार प्रचारकों की सूची में, हालाँकि अभी आपने आप देखेंगे पूर्वांचल में प्रचार करते हुए जया बच्चन को, जया बच्चन को इलाहाबाद में देखेंगे प्रचार करते हुए, फूलपुर में देखेंगे प्रचार करते हुए। जिन जया बच्चन को लेकर के पल्लवी पटेल ने कहीं ना कहीं ड्रामा खड़ा किया था, वो ड्रामा इसलिए मैं कह रहा हूं, बात उन्होंने उस समय अच्छी कही थी, लेकिन बाद में कहीं ना कहीं जब वो पीडीएम बनाती हैं, उसी रास्ते पर वो भी चलने लगती हैं जिस रास्ते से हटने की बात कर रही थी, तो यहां पर पल्लवी पटेल की पोल खुल जाती है। अगला नंबर आता है इंद्रजीत सरोज का। इंद्रजीत सरोज जो स्टार प्रचारक बनाए गए हैं, इंद्रजीत सरोज कौशाम्बी की सीट पर प्रचार करेंगे, फूलपुर की सीट पर प्रचार करेंगे, इलाहाबाद की सीट पर, प्रतापगढ़ की सीट पर, मछली शहर की सीट पर, जौनपुर की सीट पर, अमेठी की सीट पर, मतलब इस इलाके में इंद्रजीत सरोज की पकड़ है। उनके बेटे खुद चुनाव लड़ रहे हैं पुष्पेंद्र सरोज और अच्छी कंडीशन में है पुष्पेंद्र सरोज।
अगला नाम आता है रामगोपाल यादव को, तो आप जानते ही हैं, उसमें कुछ कहने की बात ही नहीं है, रामगोपाल यादव प्रचार कर ही रहे हैं। अगला नंबर आता है धर्मेंद्र यादव का। धर्मेंद्र यादव जो आजमगढ़ से चुनाव लड़ रहे हैं, आजमगढ़ की सीट पर भी, बगल की लालगंज की सीट पर भी, अन्य सीटों पर भी प्रचार करते हुए नजर आएंगे। आजमगढ़ से उन्होंने नामांकन का पर, नामांकन भर दिया है, आजमगढ़ की सीट पर चुनाव होने वाला है और धर्मेंद्र यादव चुनाव जीतने की भी कंडीशन में है। जिनको जिनको मैं बता रहा हूं वो सब चुनाव जीतेंगे और हमारे कहने से नहीं जीतेंगे। उनका वोट बैंक है, पब्लिक का मूड है, जातीय समीकरण है, राजनीतिक समीकरण है और लोगों का गुस्सा है भारतीय जनता पार्टी के सांसदों के खिलाफ, मोदी के खिलाफ, पेपर लीक का मामला है, तमाम चीजें हैं ज-, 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 जमीन स्तर पर। राशन और भाषण से काम नहीं चलता है, हिंदू मुसलमान से रोज रोज न-, काम नहीं चलता है। वहीं पर कुशल तिवारी भी अपनी सीट पर भी डुमरियागंज से लड़ रहे हैं, अन्य सीटों पर भी इनका प्रभाव है। वहीं पर संत कबीर नगर की सीट पर भी और वहीं पर सुल्तानपुर की सीट पर लड़ रहे हैं निषाद। ये लोग समाजवादी पार्टी के लिए प्रचार करते हुए नजर आएंगे। हरेंद्र ताऊ जो किसान नेता हैं, इनको भी समाजवादी पार्टी ने स्टार प्रचारकों की सूची में डाल दिया है और जावेद अली खान को स्टार प्रचारक और आजम खान तो स्टार प्रचारक है ही, वो जेल से ही स्टार प्रचारक बन गए हैं, जेल से ही प्रचार कर रहे हैं, मतलब उनका नाम रखना जरूरी है एक सांकेतिक तौर पर, बाकी प्रचार उचार नहीं कर रहे हैं। किरण पाल कश्यप जिनको समाजवादी पार्टी ने एमएलसी बनाया, तो आप समझ रहे हैं कि इतनी लंबी सूची एक बार फिर से समाजवादी पार्टी 2024 में, मैं नहीं कह रहा हूं 50 सीट जीत जाएगी, लेकिन 25 से 30 सीटों पर लगातार समाजवादी पार्टी बढ़त बहुत तगड़ी बना चुकी है। आप सोचिए, दो चरण का चुनाव हो चुका है, दो चरण के चुनाव में ही समाजवादी पार्टी बहुत बुरी तरह से बीजेपी को पछाड़ चुकी है। बुरी तरह का मतलब है मुरादाबाद हो गया, रामपुर हो गया, दो सीटें ही हो गई, मुरादाबाद रामपुर, मेरठ की सीट हो गई, बिजनौर की सीट हो गई, मुजफ्फरनगर की सीट हो गई, अलीगढ़ की सीट हो गई, ऐसी और सहारनपुर की सीट हो गई, अमरोहा की सीट हो गई। इन सीटों पर समाजवादी पार्टी का पलड़ा दो चरणों में भारी है। तीसरी चरण में सात सीटों पर समाजवादी पार्टी का पलड़ा भारी है। आपकी क्या राय है, अपनी राय बताइए। इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।